अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी सीआईए ने परसों कहा था कि ईरान के ऊपर दमिश्क के अंदर इसराइल ने जो हमला किया है, उस हमले का बदला ईरान आने वाले 48 घंटे में इसराइल से लेने वाला है। इसराइल के ऊपर एक बड़ा एक्शन ईरान की तरफ से आने वाले 48 घंटे में देखने को मिलेगा, लेकिन आज शाम तक 48 घंटे पूरे होने वाले हैं। अभी तक ईरान की तरफ से किसी तरह का कोई बदला, किसी तरह का कोई एक्शन इसराइल के ऊपर नहीं लिया गया है। आखिर इसकी वजह क्या है? कई सारी वजह सामने आ रही हैं। ईरान अपने बदले में इतना डिले क्यों हो रहा है? इसका सबसे बड़ा रीज़न ये सामने आ रहा है कि आज रमज़ान का आखिरी जुमा है। जुमा अलविदा के बाद ईरान इसराइल के ऊपर एक्शन ले सकता है। जुमे की वजह से ईरान अपने इस हमले को डिले किए हुए है, लेकिन तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। इसका अंदाज़ा आप इस बात से भी लगा सकते हैं क्योंकि इसराइल ने स्पेशली जुमे और हफ्ते को लेकर अपने देश के अंदर अलर्ट जारी कर दिया है। इसराइल ने आज जुमे के दिन अपने सभी बोर्डिंग स्कूल की छुट्टी कर दी है। आज भी छुट्टी रहेगी, कल हफ्ते के दिन भी छुट्टी है और फिर संडे की भी छुट्टी। तीन दिन की छुट्टी इसराइल ने कर दी है ईरान के हमलों को मद्देनज़र रखते हुए। साथ ही साथ इसराइल की तरफ से जो स्वास्थ्य मंत्रालय है उसने भी अपने सभी हॉस्पिटल को आज हॉस्पिटल में अलर्ट रहने के लिए कहा है। इसराइल की तरफ से कहा गया है कि जितना भी स्टाफ है वो हॉस्पिटल में मौजूद रहे और हर एक सुविधा को बढ़ाया जाए। ईरान की तरफ से हमले का आज बहुत बड़ा खतरा है। अलविदा की वजह से ईरान रुका हुआ है। अलविदा जुमा होने के बाद ईरान की तरफ से कोई एक्शन इसराइल के ऊपर लिया जा सकता है। अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी सीआईए ने भी इसीलिए 48 घंटे का वक्त बताया था और 48 घंटे आज शाम को पूरे हो रहे हैं। अलविदा जुमा भी आज हो जाएगा, तो हो सकता है कि ईरान की तरफ से कोई बड़ा एक्शन इसराइल के ऊपर लिया जाए, क्योंकि लगातार अभी भी इसराइल के नेताओं की तरफ से, चाहे राष्ट्रपति हुए, चाहे सुप्रीम लीडर हुए या फिर आईआरजीसी के जो कमांडर हैं, उनकी तरफ से लगातार इसराइल को बड़ी बड़ी धमकियां दी जा रही हैं। कहा जा रहा है कि ऐसा सबक सिखाया जाएगा इस बार इसराइल को कि दोबारा इसराइल की हिम्मत भी नहीं होगी ऐसा करने की। हम इसराइल के ख़िलाफ़ जो एक्शन लेंगे, इसराइल ने जो हमारे ऊपर हमला किया है उस हमले को लेकर इसराइल को बहुत ज़्यादा पछताना पड़ेगा। इसराइल के मुंह पर एक करारा तमाचा हम जड़ने वाले हैं। बातें बहुत बड़ी बड़ी कही जा रही हैं ईरान की तरफ से, तो क्या उम्मीद है इस बात की कि आज शाम तक या कल रात तक ईरान इसराइल के ख़िलाफ़ कोई एक्शन लेगा? दोस्तों, ईरान के हमले से बचने के लिए इसराइल ने तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। अभी आपको बताया, हॉस्पिटल को अलर्ट मोड पर डाल दिया है, स्कूलों की छुट्टी कर दी है, साथ ही साथ अपने एरिया का जो जीपीएस जैमर है उसको भी हाई लेवल पर जैम कर दिया है ताकि अपने आप को ईरान के हमलों से बचाया जा सके। शेल्टर हाउस को भी खोल दिया गया है, बम से बचने के लिए लोग उसमें जाकर छिपते हैं। इसराइल के बहुत सारे लोग वहां पर जाकर छिपना शुरू कर चुके हैं। तो तैयारी पूरी हो चुकी है।
बस एक्शन की देर है। इसराइल ने अपने आप को बचाने की भी पूरी तैयारी कर ली है और उधर ईरान का भी लगातार यही कहना है कि हम ऐसा एक्शन लेंगे कि इसराइल हमेशा याद रखेगा। अब देखते हैं कि ईरान क्या प्लानिंग कर रहा है। इसराइल जहां जहां पर अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है, क्या ईरान वहां से हटकर कहीं और जगहों पर हमले करेगा? क्या कुछ होगा? बहुत जल्द हम लोगों को देखने को जरूर मिलेगा। फिलहाल इसराइल को सबसे ज्यादा डर अपने दूतावास का है। इसराइल को ऐसा लग रहा है कि हमने ईरान के दूतावास पर हमला किया है तो ईरान भी हमारे दूतावास पर हमला करेगा। अलग-अलग देशों में जो इसराइल के दूतावास हैं वहां पर हमला कर सकता है ईरान, जिसके चलते हुए इसराइल ने बहरीन, मिस्र, जॉर्डन, मोरक्को और तुर्की से अपने दूतावास को खाली करा दिया है। ईरान के हमलों के डर से कौन-कौन से देश से अपने दूतावास को खाली करा दिया है इसराइल ने? मिस्र, जॉर्डन, मोरक्को और तुर्की। तुर्की ये नाम बार बार मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि दोस्तों आपको याद होगा अच्छे से, जिस वक्त जंग शुरू हुई थी तो उस वक्त रजब तैयब एर्दोगान ने Netanyahu को आतंकवादी कहा था, इसराइल को आतंकी देश कहा था। बड़े खतरनाक बयानबाजी एर्दोगान की तरफ से की गई थी, जिसके बाद पलटवार करते हुए Netanyahu ने भी एर्दोगान से कहा था कि तुम खुद आतंकी हो, तुम पीकेके के लोगों को मार रहे हो, तुम खुद सबसे बड़े आतंकी हो और हमें आतंकी कहते हो। इस तरह की बातें तुर्की और इसराइल के बीच हुई थी, जिसके बाद Netanyahu ने अपने राजदूत को तुर्की से वापस बुला लिया था और उसके बाद तुर्की ने भी अपने राजदूत को इसराइल से वापस बुला लिया था और यह कह दिया था कि हम सारे राजनयिक रिश्ते इसराइल से ख़त्म करते हैं। लेकिन दोस्तों शायद यह सिर्फ और सिर्फ ढोंग था। इसराइल की तरफ से इस बात की जानकारी दी गई है कि हमने ईरान के हमले के चलते हुए, हो सकता है कि ईरान हमारे दूतावास को निशाना बनाए, इसलिए मिस्र, जॉर्डन, बहरीन, मोरक्को और तुर्की के दूतावास को पूरी तरह से खाली करा दिया गया है। अगर उस वक्त तुर्की और इसराइल के रिश्ते बिगड़ चुके थे, दोनों देशों ने अपने राजनयिक संबंध खत्म कर दिए थे, तो फिर तुर्की के अंदर इसराइल का दूतावास किन लोगों से भरा हुआ था जिसको इसराइल ने खाली कराया है? मेरे दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ ढोंग था। तुर्की और इसराइल के बीच अभी भी रिश्ते पूरी तरह से वैसे ही बरकरार हैं। ये जो स्टेटमेंट दिए जाते हैं और दुनिया के सामने जो चीज़ें रखी जाती हैं ना, ऐसा कुछ होता नहीं है। ये सिर्फ एक दिखावा होता है लोगों के नज़र में अच्छा बनने के लिए। और ऐसा ही कुछ UAE ने भी रात किया है। रात UAE की तरफ से भी इस बात का ऐलान कर दिया गया है कि हम इसराइल से अपने सारे डिप्लोमेटिक रिश्ते ख़त्म करेंगे। UAE ने भी ऐलान कर दिया है कि हम अपने सारे राजनयिक संबंध इसराइल से ख़त्म करते हैं, क्योंकि इसराइल ने गाजा के अंदर कुछ ऐसे काम किए हैं जो इसराइल को नहीं करने चाहिए थे।
वर्ल्ड सेंट्रल किचन के जो लोगों को मारा है इसराइल ने, उसके चलते हुए ऐसी बातें सामने आ रही हैं कि UAE इसराइल से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, बहुत ज़्यादा खरी खोटी भी UAE ने इसराइल को सुनाई है। मेरे दोस्तों, ये सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियली स्टेटमेंट होता है। ऑफिशियली इस तरह की बातें सिर्फ और सिर्फ लिखी जाती हैं, सिर्फ कागजों में होती हैं, लेकिन दिल जो है ना इन लोगों के, वो पूरी तरह से इसराइल से मिले हुए हैं। UAE ने ये जो ऐलान किया है कि हम अपने सारे डिप्लोमेटिक रिश्ते ख़त्म करेंगे, हम इसराइल से किसी तरह की बातचीत अब नहीं करेंगे, मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई भी सच्चाई है। ये सिर्फ और सिर्फ दिखावा है, ढोंग है। वाकई में इन लोगों को गाजा और फिलिस्तीन की फिक्र है और इसराइल से अपने रिश्तों को ख़त्म करना चाहते हैं, तो जितने भी व्यापारिक रिश्ते हैं उनको भी जल्द से जल्द ख़त्म करना चाहिए। लेकिन अभी तक ऐसी कोई खबर नहीं आई है कि UAE और इसराइल ने अपने व्यापारिक रिश्तों को ख़त्म किया हो। ये सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए इस तरह की बातें कर दी जाती हैं, लेकिन अंदर अंदर मामला कुछ और ही होता है। फिलहाल ईरान की तरफ वापस आते हैं। कल आपको मैंने खबर दी थी सुबह के रिपोर्ट में, ईरान के ऊपर आतंकी हमला हुआ था। जैश अल अदल के दर्जनों आतंकियों ने एक साथ मिलकर हमला किया, जिसमें 11 सुरक्षाकर्मी ईरान के मारे गए। बदले में जब ईरान के सुरक्षाकर्मियों ने उन आतंकियों के ऊपर हमला किया तो उस हमले में 16 आतंकी मारे गए हैं। दोस्तों, ईरान को लेकर एक अमेरिका के अधिकारी ने स्टेटमेंट दिया है, रॉयटर्स को यह स्टेटमेंट दिया कि देखिए, अगर ईरान अपने ऊपर हुए हमले का जवाब इसराइल को नहीं देता है तो हम ऐसा मान लेंगे कि ईरान सिर्फ और सिर्फ एक कागजी दिखावा है, ईरान सिर्फ और सिर्फ कागजी शेर है। ईरान की जो रोकथाम नीति है वो जमीन पर कुछ और है और कागजों में कुछ और है, क्योंकि ईरान अपने ऊपर हो रहे हमलों को नहीं रोक पा रहा है। ये बात एक अमेरिका के अधिकारी ने कही है। तो यहां पर अब ईरान की साख का भी मामला है, देखते हैं कि ईरान क्या करता है। देखिए, सवाल उठना तो जायज है। इसराइल ने ईरान के दूतावास पर हमला कर दिया, आईआरजीसी के ठिकाने पर हमला कर दिया, लेकिन ईरान का एयर डिफेंस सिस्टम उन हमलों को नहीं रोक पाया। आखिर इसकी वजह क्या है? एक इतना सेंसिटिव एरिया और वहां पर एयर डिफेंस सिस्टम काम नहीं कर रहा है, तो इसमें कहीं ना कहीं ईरान की यह बहुत बड़ी चूक है। भाई, आईआरजीसी के ठिकाने पर हमला हुआ है और जहां पर आईआरजीसी का ठिकाना हो वहां पर एयर डिफेंस सिस्टम ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि इसराइल के निशाने पर तो आईआरजीसी के हेडक्वार्टर रहते ही हैं। तो सवाल तो उठेंगे कि कागजों में तो ईरान बहुत ताकतवर है, ईरान कहता है कि हमारे ऊपर कोई हमला कर ही नहीं सकता, लेकिन हमले हो रहे हैं लगातार ईरान के ऊपर। इस रिपोर्ट में इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।